हेई वाल्गाम बैक टो अर्ट चैनल दोस्तो अचको इस वीडियो में हम बात काने वाल है फूल स्क्रीन डिस्प्ले यानि कि इस डिबाइस में SCRe लिखते ही आपके समने एक इंस्ट्रक्षन आयेगा इस पर क्लिक करके आप सिधा system नेवकाशन में जा सकते है या तो phone settings open काने के बाद scroll करते हुए नीचे नीचे आई है इसके बाद system settings पे tap करेंगे दोस्तो system settings के अंदर आपको navigation features देखने को मिल जाएगा by default यहाँ पे button select रहते हैं अगर आप button से full screen में बदलना चाहते हैं तो guest star select कीजिए LAN guest star full screen कैसे use काना है अगर आपको पाता है तो cancel करिए नई तो LAN पे tap करके full screen के star use काना सीखिए नमर वान swipe in from left और right अगर आपको back काना है तो left और right side से इसी तरीके से swipe काना होगा फिर आप किसी भी application या setting से back जा सकते हैं नमर टू swipe up from the bottom नीचे से अगर हम जोल्दी swipe करेंगे तो आप सीधा home page में चले आएंगे नमर थ्री swipe up from the bottom of the screen and then hold यानि कि नीचे से swipe करके pause करना है फिर आपने जो recent application यूज किया है वो चले आएगा नमर फोर swipe left और right along the bottom edge of the screen left और right side में gesture bar को swipe करके एक recent application से दूसरा application में जा सकते हैं दोस्तो इस तरीके से gesture tutorial से full screen यूज करना सिख जाएंगे इसके बाद hide gesture guide bar को turn on करके नीचे जो gesture bar दिख रहा है उसे आप hide कर सकते हैं switch to previous app यहांसे अगर हम gesture bar को left और right side से swipe करके hold करेंगे तब previous recent application open हो जाएगा तो दोस्तो इसी तरीके से अब अपने phone पर full screen gesture यूज कर सकते हैं उम्मीद करते हैं कि एफ वीडियो आपके लिए बहुत देल भूलता है तो इस वीडियो को like करके हमारा चैनल सबसे करना ना भूले हैं